पश्चिम बंगाल में चक्रवाती तूफान अमफान की वजह से भीशन तबाही मची हुई है यहाँ पिछले 283 साल में आया ये सबसे भयावे तूफान है इस बीच प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी अमफान प्रभावित अलाकों का हवाई सर्विक्षन करने पहुँचे थे प्रधान मंत्री मोधी का कॉलकता एयरपोर्ट पर ममता बनरजी ने स्वागत किया दोनों निताओं ने प्रभावित इलाकों का हवाई सर्वेक्षन किया हवाई सर्वे के बाद पियम मोदी ने ये कहा कि जब देश में कोरोना वाइरस का संकट है तब पूर्विक शित्र में तूफान ने प्रभावित कर दिया और पियम मोदी ने यहां ये भी कहा कि राज्य और केंद्र सरकार दोनों ने इस तूफान को लेकर तयारी की थी लेकिन इसके बावजूद 80 लोगों की जान हम नहीं बचा पाए हैं इस तूफान की वजह से काफी संपत्ती का नुकसान हुआ है जिसमें घर उजड़े हैं और इंफ्रस्ट्रक्चर को बड़ा नुकसान हुआ है प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने शुरुवाती तौर पर एक हजार करोड रुपे की आर्थिक मदद का एलान किया और इसके अलावा मृतकों की परिजनों के लिए मुआवजे का एलान भी किया गया है पियम मोदी ने मृतकों के परिजिनों को दो लाख रुपे का मुआवजा देने का एलान किया है मेरे मन को छूने वाली बात होती है लेकिन संकट की घड़ी से हम जूज रहे हैं तब मैं तो इतना ही कहूँगा कि राजा राम नहुन राई जी हम सब पाशिरवात दे ताकि समायनो कुल समाज परिवर्तन के जो उनके सपने थे उनको पूरा करने के लिए हम मिल बैट करके मिल जुल करके एक उजवल भविश्य के लिए भावी पीड़ी के निरमार के लिए समाज शुधार के अपने कामों को निरंतर जारी रखेंगे और वही राजा राम महुन राई जी को उत्तम शुरद्धानली होगी मैं मेरे परसिम मंगाल के सभी भाईयों पहनों को भी स्वाच दलाता हूँ कि संकट की घड़ी में पूरा देश आपके साथ है भारत सरकार कंदे से कंदा मिला करके आपके साथ आने वाले सभी कामों पे खड़ी रहेगी इसी संक्ट की घड़ी के समय आप सबसे मिलने आया हूँ लेकिन कॉरोना वाइरस के कारण सब नागरिकों से तो नहीं मिल पार रहा हूँ मन में एक कसक तो रह जाएगी यहां से मैं आज उडिशाई की वर जाऊंगा और वहां भी हवाईनी विक्षाँ करूँगा वहां के माने मुखमित रिजी से वहां के सरकार चवाचित करूँगा